हेलो दोस्तों, तो Vishal agri point YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हमारा लास्ट लेक्चर होगा, इसके बाद हमारा जो आर्टिकल्स का लास्ट लेक्चर होगा और इसके बाद हमारा स्टार्ट करेंगे हम टेंस वगैरह सीखेंगे और टेंस के बाद में हम वर्ब वगैरह जितने भी कंजक्शन, कंजक्शन वगैरह तो ये सब सीखेंगे, ठीक है। तो आज के लेक्चर के लिए रेडी। आज हम सीखने वाले हैं कि कैसे दिस का यूज़ करते हैं, कैसे दैट का यूज़ करते हैं, दीज का कब यूज़ करते हैं, कैसे हम यूज़ करते हैं, इस तरीके से हम देखेंगे दोज कब यूज़ करते हैं। आप मतलब काफ़ी सारे इसके अंदर जो भी मैं बताऊंगा आपको, आप देखने च-, देखते चलना कि कब क्या यूज़ करते हैं, ठीक है। तो बने रहें सेशन के साथ। तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर को हम। तो लेक्चर को जब हम स्टार्ट करते हैं तो आप देखेंगे बचपन में हमने क्या पढ़ा था, दिस, that, these और देयर के बारे में देखेंगे आज, ठीक है। जैसे दोज, ठीक है, इस तरीके से हमने लिखा। भाई हम दिस का यूज देखें, दैट का यूज देखें, दीज का यूज देखें, दोज का यूज देखें, क्लियर। आपने बचपन में देखा होगा कि यार दिस का यूज हम कब करते थे, कब करते थे भाई? हम करते थे सिंगुलर के लिए, कोई भी चीज पास में है, नियर के लिए, बात समझे। दैट का यूज कब करते थे, ये भी भाई कब, सिंगुलर के लिए, कोई भी चीज नियर है, यही हुआ, ये नहीं ये फार होगा, ठीक है। इसके बाद दीज का यूज कब करेंगे, प्लूरल, नियर, प्लूरल, फार। ये कंसेप्ट हमने बचपन में देख लेते, जहां भी कोई बुक्स देखोगे आप ये कंसेप्ट तो मिलेंगे, ऐसे ऐसे यूज करना है। इससे रिलेटेड एक, एक आध क्वेश्चन भी कर लेते हैं हम। जैसे छोटा सा क्वेश्चन है, मैंने लिखा these are fake news, ठीक है, एक सेंटेंस तो ये लिखा, क्लियर हो गया। और मैंने लिख दिया दिस इज गुड पीपल। कभी कभार मिल जाता है छोटा सा क्वेश्चन, ठीक है, वैसे इतना, इसा, इतना भी गया, इतने हल्के क्वेश्चन नहीं पूछे। जैसे हम देखते हैं इसको, देखते हैं कि क्या कहना चाह रहे हैं। जैसे आपने देखा कि न्यूज क्या है, न्यूज क्या है हमारा, आप देखेंगे न्यूज, ध्यान रखना समाचार एक तरह से हमारे लिए प्लूरल नहीं होगा, ये हमारा होगा सिंगुलर, ध्यान रखना, ठीक है। समाचार जो भी होता है ना वो हमारा कैसे सिंगुलर होता है, क्लियर। पीपुल हमारे कैसे हैं, बहुत सारे लोग होंगे, तो आप बोलेंगे यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लूरल। कैसा होगा हमारा प्लूरल। जब आप यहां देखेंगे समाचार, जब सिंगुलर नाउन के लिए हम क्या लगाएंगे भाई, दीज तो नहीं आ सकता, सिंगुलर है, तो हम अब दीज के साथ आर भी है, तो आप देखेंगे यहां पर क्या आएगा, दिस इज, बात समझे, क्योंकि ये तो कब लगेगा हमारा प्लूरल के साथ। यहां पे देखो दिस इज लगा है प्लूरल के साथ, तो रॉन्ग है हमारा, प्लूरल के साथ हमारा दीज और दोज लगता है, रॉन्ग है, तो यहां पे क्या हो जाएगा, दीज आर. एकदम कंसेप्ट क्लियर है। तो मुझे लगता है कंसेप्ट एकदम समझ में आ गया होगा। छोटा सा जो क्वेश्चन पूछता है उसका हम जब लेवल देखेंगे, जैसे एक क्वेश्चन लिखता हूं मैं, एग्जाम का ही क्वेश्चन है, जैसे देखो यही लिख देता हूं मैं, इसको मिटा देता हूं। क्वेश्चन लेके आया हूं मैं आपके लिए, ये भी पूछा गया पीओ का क्वेश्चन है, आईबीपीएस पीओ का, जो लेवल वन में पूछा जाता है, ठीक है। कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है, दी कमिटी हैज प्रोवाइडेड, और यहां पर लिख रखा है these solution on the basis of high level meeting with meeting with the stakeholder, ठीक है। ये क्वेश्चन लिख दिया मैंने। बोला है कि the committee has provided the solution on the basis of high level meeting with the stakeholder, मतलब कि जो कमेटी है वो सॉल्यूशन किस प्रोवाइड करा रही है, किसके बेसिस पे, हाई लेवल मीटिंग हुई है, किसके साथ, स्टेक होल्डर के साथ। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं भाई, सेंटेंस ठीक है, ये भी है। आप यहां पर देखेंगे, क्या देखेंगे सेंटेंस के अंदर, ये हमारा क्या लगा है, आर्टिकल्स दीज लगा है। आप इसके आगे जब गौर करेंगे क्या लगा है, सॉल्यूशन।
भाई जब हमारा दीज कब लगता है? ओनली प्लूरल के केस में। यहाँ पे क्या लगा है? सॉल्यूशन। यहाँ पे क्या आना चाहिए था? सॉल्यूशंस। तो ये एरर था ना हमारे इस सेंटेंस के अंदर। बस इतना सा पूछा है इस क्वेश्चन में, ठीक है। पीओ का क्वेश्चन था, क्लियर हो गया कंसेप्ट, ठीक है भाई। यहाँ तक तो मुझे लगता है एकदम बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा आपको। जैसे इसके बाद जो क्वेश्चन पूछते हैं वो लेवल टू के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि लेवल टू में कैसे कैसे क्वेश्चन पूछते हैं। मैं इसको मिटा देता हूँ, ठीक है, ये बार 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 परेशान करेगा मैं। अब बात करते हैं लेवल टू की। लेवल टू के लिए जैसे एक प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन लेता हूँ जो हर बार पूछा जाता है ज्यादातर, वो क्या है हमारा, वो सेंटेंस लिख के आता है एग्जाम में, these type of flower are found in North India. ठीक है भाई, आप यहाँ पे देख रहे हो these type of flower are found in North India, समझ गए होंगे आप। यहाँ पे क्या आना चाहिए? दीज है, प्लूरल आएगा। यहाँ पे आना चाहिए टाइप्स, ये एरर हो गया। इसकी जगह एग्जाम में पता क्या होता है, वहां पे लिखा होता है काइंड्स, तो काइंड्स आएगा, यहाँ पे एस लगेगा। इसके बाद यहाँ पे लिखा होता है सॉर्ट्स, और यहाँ पे लिखा था जैसे क्लास आ गया तो क्लास को क्या लिखेंगे हम, क्लासेस। क्लियर हो गया। तो वहां पे क्लास लिखा होगा, ये सॉर्ट लिखा होगा और ये काइंड लिखा होगा। तो यहाँ पे देखना प्लूरल करना है इसको, ठीक है, दीज के साथ। इन सबका मतलब क्या होता है? अरे यार क्या होता है, प्रकार, मतलब कि दीज टाइप ऑफ फ्लावर, इस प्रकार के फ्लावर कहाँ पाए जाते हैं? नॉर्थ इंडिया में। लेवल टू क्वेश्चन क्लियर हो गया, ठीक है भाई, जबरदस्त तरीके से आपको ये तो क्लियर हो गया, ठीक है, मजा नहीं आ रहा। अब देखते हैं लेवल थ्री का क्वेश्चन। अब बहुत ही तगड़ा जो जबरदस्त क्वेश्चन पूछते हैं वो लेवल थ्री में पूछते हैं। कैसे क्वेश्चन पूछते हैं देखो, मजा आएगा। पांच मिनट भाषण बाद चलेगी इस क्वेश्चन में, देखना मजा आएगा। जैसे मैंने एक सेंटेंस लिखा जो पूछा है प्रीवियस ईयर्स में IBPS AFO के अंदर ही, ये है sentence, both Japan and France, France are developed country. ढंग से देखना, ठीक है क्वेश्चन यहां तक क्लियर हो गया। फिर लिखा है this lies This lies in Asia and that lies in Europe. ये क्वेश्चन है, पहले ठीक से देख लो इस क्वेश्चन को। लिखा है कि both Japan and France are developed country. ठीक है भाई, डेवलप्ड कंट्री है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। This lies in Asia and that lies in Europe. अब पहले मैं आपको एक चीज क्लियर कर देता हूं कि जितना अब आप देखेंगे दिस किसके लिए यूज होता है हमारा, तो दैट किसके लिए होता है, फार, नियर, इसके लिए यूज होता है। आप यहां पर देखोगे both Japan and France are a developed country, this lies in Asia. This मतलब किसके लिए यूज कर रहा है, बट this किसके लिए यूज कर रहा है, दैट किसके लिए यूज कर रहा है। आप बता सकते हैं कि फ्रांस और जापान में किसके लिए दिस आ रहा है यहाँ पे। इस तरीके के कंफ्यूजन के लिए आपको ध्यान रखना होगा, जो इसके नियर में, ऐसे नहीं मतलब जब सेंटेंस को देखना है हमें क्वेश्चन के थ्रू, तो इसके जो पास में लिखा है ना, कौन लिखा है, फ्रांस। तो फ्रांस किसके लिए लिख रखा है, दिस, दिस किसके लिए लिखा है, फ्रांस के लिए लिखा है। तो आप देखेंगे कि फ्रांस लाइस इन एशिया, यही हुआ इसका मतलब। दैट किसके लिए लिखा है, तो दैट आप देखेंगे जापान के लिए। दैट किस लिए, तो जापान इन यूरोप, यही हुआ इसका मतलब। तो भाई दैट दूर का है तो फार, ये ध्यान रखना आपको, जितना जो क्लोज लिखा हुआ है इसके पास तो वो हमारा दिस का है, ठीक है, और जो दैट की बात कर रहा है वो हमारा दूर का है। ये एक तरह से बेसिक तरीके से आपको नॉलेज होना चाहिए। क्लियर हो गया, ठीक है भाई। आपने सिक्स सेवन्थ क्लास में भी देख लिया होगा कि यार फ्रांस किसमें होता है, एशिया में होता है क्या, और जापान किसमें होता है, यूरोप में होता है। आप बोलेंगे कि नहीं, कुछ, कुछ मानव बोलेंगे हाँ, <laughs> ठीक है। तो आपको ध्यान ये रखना है कि फ्रांस हमारा किसमें आता है, यहाँ पे मैंने लिख रखा था जापान, ठीक है। तो यहाँ पे ये सेंटेंस क्या हो जाता है, एक तरह से रॉन्ग। तो यार वैसे देखें तो फ्रांस यहाँ पे किसके लिए आता है, फ्रांस एशिया में नहीं होता, फ्रांस हमारा किसमें होता है, यूरोप में आना चाहिए। फ्रांस कहाँ आना चाहिए, यूरोप में, जबकि जापान कहाँ होता है, एशिया के अंदर।
क्लियर हुआ? तो ये सेंटेंस पहले तो आपको यहां तक एरर क्लियर हो गए होंगे। अब आप यहां पे इस सेंटेंस को सही करने के लिए आप मुझे ये बताओ क्या क्या कर सकते हो। इस सेंटेंस को सही करने के लिए आप क्या करोगे? भाई ठीक है भाई यार, दिस और दैट लिख रखा है इन्होंने सेंटेंस, आप ये थोड़ी ना कि आप फ्रांस को जापान कर सकते हो, ये जो लिख दिया है वो लिख दिया। आप इस सेंटेंस को सही करने के लिए आप क्या सोचोगे कि यार ये काम ऐसे हो सकता है ना, कैसे? इस दिस की जगह हम दैट लिख दें और दिस को यहां लिख दें। यही दिमाग में आ रहा होगा आपके क्वेश्चन। एक बात ध्यान रखना, दिस पहले आता है, दैट बाद में आता है सेंटेंस के अंदर। क्लियर हो गया? तो हम यूं नहीं कर सकते कि दैट यहां लिख दो और दिस यहां लिख दो तो हमारा सेंटेंस क्लियर हो जाएगा, सही हो जाएगा। ऐसा गलती मत करना, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना कि दिस पहले आएगा और दैट बाद में आता है सेंटेंस के अंदर। एक चीज तो ये गलती क्लियर कर लेना। क्लियर हो गया? ठीक है भाई, एक तो ये मिस्टेक हो गया। आप क्या करें तो यार इस सेंटेंस को सही करने के लिए आप दिमाग लगाओगे कि यार मैं इसको एक एक, एक काम कर सकता हूं कि इस यूरोप को यदि मैं यहां लिख दूं, इस यूरोप को मैं यहां लिख दूं, एशिया को यहां लिख दूं, तो इसका मतलब हमारा करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब तो हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल सही बोले। यदि इतना सोचने जबरने की जबर जरूरत नहीं है, हम क्या कर सकते हैं, इस फ्रांस को उठा के यहां और जापान को उठा के यहां। एक तरीका ये भी है, ये भी कर सकते हैं। बात समझ में आया? बट जो क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम के अंदर वो ऐसे भी नहीं पूछा गया, वो देखते हैं हम कैसे पूछा गया है इसी क्वेश्चन को। देखो कितना मजेदार क्वेश्चन होगा ये। एग्जामिनर ने क्या चालाकी खेली आप देखेंगे इसके साथ। एग्जामिनर ने क्या किया इस क्वेश्चन के अंदर ही कुछ फ्रेज बनाए, जिससे देखो उन्होंने क्या किया, सबसे पहले इस तरीके से एक डैश लिखा, इसके बाद उन्होंने एक यहां पे खींचा, इसके बाद उन्होंने क्या किया, एक यहां पे लिया। आया समझ में? मतलब कि एक तो यहां पे डंडा खींच दिया उन्होंने, एक यहां पे खींच दिया, एक यहां पे खींच दिया। इस तरीके से आपके पास ये क्वेश्चन आया। और यहां पे क्या लिखा उन्होंने, ए बी सी और लास्ट का पोर्शन डी। अब आप मुझे ये बताओ हम क्या बोल रहे थे, मुझे ये बताओ भाई, आपने बोला कि यार मैं एशिया को उठा के यहां चिपका दूं और यूरोप को उठा के यहां चिपका दूं, तो, तो हमारा सेंटेंस क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। यही बोलना चाह रहा हूं। बट जो एग्जामिनर जो ऑप्शन देता है वो तो एक तो या तो सी होगा हमारा ऑप्शन या तो डी होगा। ऐसा तो नहीं कि सी और डी में दोनों में कर सकते हैं। ऑप्शन तो एक ही मिलेगा, या तो ए मिलेगा या बी मिलेगा या मिलेगा सी मिलेगा या डी मिलेगा। एरर पूछेगा कौन से में चेंज कर सकते हैं, तो इसका मतलब तो हम सी और डी दोनों ऑप्शन तो नहीं हो सकते, तो ये भी नहीं कर सकते। आपको करना पड़ेगा ओनली एक ही ऑप्शन। तो एक ऑप्शन के लिए आप क्या कर सकते हो, एक ऑप्शन के लिए आप जा सकते हो कि इधर ये बचा, इसके अंदर आप क्या कर दो, फ्रांस को इधर कर दो, जापान को इधर कर दो, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ए। इसको ही हम चेंज कर दें, फ्रांस को यदि मैं यहां लिख दूं और जापान को यहां लिख दूं तो हमारा सेंटेंस क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, एकदम सही मायने में। तो मुझे लगता है बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा आपको क्वेश्चन जो मैं समझाना चाह रहा हूं आपको। हमेशा ये ध्यान रखना, क्या ध्यान रखोगे, जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन लिखता हूं आपको तब समझ में आएगा। यहां तक क्लियर हो गया। एक और क्वेश्चन लिखता हूं, बहुत ही शानदार मजेदार। देखो ये भी क्वेश्चन पूछा है प्रीवियस ईयर्स में। You can choose to become a doctor, ठीक है भाई, और an engineer this deals in machines and that deals in medicines. ये भी प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन है। आप क्या देखेंगे इस सेंटेंस का मतलब क्या हुआ, you can choose to become a doctor और या इंजीनियर। क्या एक डॉक्टर की बात कर रहे हैं, एक इंजीनियर की बात कर रहे हैं। आप देखेंगे जो इंजीनियर है ये पास में लिखा है दिस, सही बात है। डॉक्टर और इंजीनियर के अंदर आपने पास में कौन सा लिखा है, इंजीनियर, सही बात है। This deals with machine, engineer किससे डील करता है, मशीन से डील करता है, सही बात है। और जो मेडिसिन किसके लिए लिखा है, डॉक्टर के लिए, तो यहाँ पे दैट लिखा है, इसका मतलब दूर है ना, दिख रहा है ना सेंटेंस के अंदर। पास में कौन सा इंजीनियर, तो दिस जो मशीन से डील करता है, जबकि डॉक्टर किससे, मेडिसिन से रिलेटेड करता है, बट उसके लिए क्या लगाया हमारा, दैट लगाया। इसका मतलब सेंटेंस करेक्ट है, कोई रॉन्ग नहीं है। समझ में आ गया।
एक बार क्लियर कर देता हूँ। डॉक्टर और इंजीनियर की बात कर रहा है, जो दिस डील्स इन मशीन्स, मतलब दिस किसके लिए लगा है यहाँ पे, इंजीनियर के लिए। क्यों इंजीनियर के लिए लगा होगा? क्योंकि ये पास में यही है इंजीनियर और डॉक्टर में से इंजीनियर, तो इसका मतलब तो मशीन से डील करता है, तो सही बात है, इंजीनियर मशीन से डील करते हैं। दैट किसके लिए लगा है, डॉक्टर के लिए। तो दूर कौन सा है हमारा, दूर के लिए आता है, तो हम यहाँ सही बात है कि इंजीनियर पास में, ये डॉक्टर दूर है, तो हमारे मेडिसिन से रिलेट कर रहा है, बिल्कुल सही बात है। तो आप इस सेंटेंस क्या बोलोगे, सही, करेक्ट एकदम। तो मुझे लगता है यहाँ तक क्लियर हो गया होगा आपको एकदम बेहतरीन तरीके से। लेवल थ्री नंबर के जो क्वेश्चन आते हैं वो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्लियर। अब एक लास्ट लेवल और कर लेते हैं यार, छोटा सा लास्ट लेवल में आप देखेंगे क्या पूछता है आपसे क्वेश्चन। जो लास्ट लेवल में पूछता है level number four, level number four में जो क्वेश्चन पूछता है मैं आपको बताता हूं। जैसे आपने देखा होगा बॉय के लिए क्या लिखा आता है, ही, जहां भी टॉयलेट वगैरह करते हैं वहां देखा होगा ना एक तरह से, बॉय के लिए वहां पे लिखा होता है ही, और गर्ल के लिए क्या लिखा होता है, सी, ठीक है। और बैग के लिए क्या लिखा, जैसे मान लिया मैंने बैग ले लिया, ठीक है। जो भी मतलब कोई वस्तु वगैरह होती है एक तरह से, तो उनके लिए क्या होता है हमारा, उनके लिए क्या होता है, इट, जे ले सकते हैं हमारा यूज, इट वगैरह। जैसे मैं एक सेंटेंस लिखता हूं एग्जाम का, तो लेवल नंबर फोर से जो क्वेश्चन पूछता है ये एग्जाम में पूछा हुआ सेंटेंस है। जैसे मैंने लिखा I kept the bag on the table, it was made of leather. एक सेंटेंस तो ये हो गया। दूसरा जो क्वेश्चन है इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है जो एग्जाम में अपने नेक्स्ट साल में, I bought a bag it was made of leather. दोनों सेंटेंस को अच्छे से देखो, क्या बोलना चाह रहा है कि I kept the bag on table, table के ऊपर रखा है, it was made on, made of किसका, लेदर का बना है। अब ये इट किसके लिए आया, इट किसके लिए आया, अपने पास क्या चीज है, दो है, टेबल भी है, बैग भी है।
तो इट किसके लिए आया होगा? It was made of leather. आप देखो ना किसके लिए आया होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि लेदर से कि-, कि कौन बना है, बैग ही बना होगा, ऑब्वियसली बात है यार, इतना तो क्या सोचना। तो भाई बैग के लिए आया होगा। हमेशा ये ध्यान रखना, जिस तरीके से आपके पास दो एक साथ आए ना, यहाँ पे बैग और टेबल इस तरीके से आ जाए ना, तो कभी भी इट का यूज नहीं कर सकते। यहाँ पे यहाँ पर हम क्या लगा सकते हैं भाई, अब देखो यहाँ पे बैग की बात कर रहा है, लेदर का बैग है, तो बैग हमारा क्या हुआ, टेबल और बैग में कौन दूर है, बैग है, तो बैग के लिए हम क्या लगाएँगे, दैट का यूज करेंगे यहाँ पे, that was made of leather. Clear हुआ? इट की जगह यहाँ पे क्या आएगा, लेदर। एक साथ दो नहीं आ सकते कभी, इन दोनों जब एक साथ आ जाए तो इट वगैरह नहीं आ सकते। यहाँ पे क्या आएगा, दिस या दैट का यूज करेंगे, जिसमें कौन आएगा, तो बैग है तो बैग लेदर का बना है तो दैट आ जाएगा। जैसे यहाँ पे देखो, I bought a bag, it was made of leather, single है ओनली बैग, ना तो कोई टेबल है उनको दो, दो बात नहीं करें, ओनली बैग की है यहाँ पे, तो बैग है तो it was made of leather, तब ये करेक्ट हो जाएगा सेंटेंस। क्लियर हुआ? तो एक साथ जब दो आए तो हम इट से कनेक्ट नहीं कर सकते उसको, हम उसके लिए क्या यूज करेंगे, दिस या दैट। यदि ऐसे काम करो, हल्का सा सोच के देखो कि टेबल यहाँ आ जाता और बैग यहाँ चला जाता, तो यहाँ पे क्या आ जाता, बैग पास में हो जाता हमारा, तो दिस का यूज कर देते। क्लियर हुआ? तो मुझे लगता है आज का लेक्चर बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। तो आज का लेक्चर मज़ा आया होगा आपको, मुझे लगता है ज़्यादा बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने कोशिश की है समझाने की। जितने भी आर्टिकल्स थे हमारे, आर्टिकल्स का टॉपिक हमारा बहुत ही बेहतरीन तरीके से कंप्लीट होता होने को जा रहा है। इसके बाद हम डिस्कस करने जाएँगे टेंस के बारे में। तो टेंस का जो अगला लेक्चर होगा बहुत ही शानदार तरीके से हम टेंस वगैरह सीखेंगे, काफ़ी कुछ लेक्चर होंगे तो आपको मैं सिखाने की पूरी कोशिश करूँगा, ठीक है। आप बताना कि वीडियो कैसा लगा, और जाते जाते हँसते रहें और मुस्कुराते रहें। आपने वीडियो को देखा, इसके लिए आपको thank you for watching this video. तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर। Okay, bye.